लय में भी नजर आ रहे थे बल्लेबाज, तो ये बड़ा स्कोर इसीलिए इसीलिए भी मुझे लग रहा है थोड़ा सा आगे जा चुका।
अच्छा, एक सवाल जो है मैंने दो तीन बार पढ़ लिया, हमारे कमेंट सेक्शन में आया है गब्बर को लेकर, यानी शिखर धवन को लेकर एक सवाल बहुत ज्यादा उठ रहा है कि वो कब वापस आएंगे।
कब आएंगे वो ओडीआई?
आपको लगता है चिराग अब वो वापस आएंगे, कंसिडरिंग कि आज कैसी ओपनिंग पार्टनरशिप रही है टीम की?
मुझे तो नहीं लगता।
देखिए, मुझे नहीं लगता है कि अब शिखर धवन के लिए कोई भी रास्ता बचा है टीम में वापसी का। जिस चीज़ का जिक्र लक्ष्य जी भी करते हैं, हम भी अक्सर करते हैं कि देखिए अभी आईपीएल आना है, उसमें दो कंडीशंस हो जाएंगी अब आपके लिए।
हम्म
कंडीशन ये हो जाएगी कि एक तो शिखर धवन का बल्ला लगातार चले उस आईपीएल में, 500, 600, 700 रन के आसपास शिखर धवन बनाए, और दूसरी तरफ शुभमन गिल फ्लॉप रहे, तब ही शायद शिखर धवन की वापसी मुझे लगता है हो सकती है।
अच्छा अंकिता, ये सवाल मेरा आपसे है कि एक मतलब मेरा सवाल नहीं है, शिवकांत मिश्रा जी का है कि इंडिया वर्सेस न्यूजीलैंड में आपको क्या लगता है कौन कौन ओपनिंग करेगा? रोहित शर्मा नहीं है उस टीम में।
पृथ्वी शॉ हैं, मुझे लग रहा है कि अगर पृथ्वी शॉ को playing XI में जगह मिलती है तो शायद
आ, मुझे लगता है शुभमन गिल और ईशान किशन।
ईशान किशन और शुभमन गिल, बिल्कुल मुझे लगता है ईशान किशन और शुभमन गिल। पृथ्वी शॉ वैसे बहुत बड़ा नाम है, आपको लगता है पृथ्वी शॉ को खिलाया जाएगा playing XI में उनको जगह मिलेगी जैसा अंकिता पूछ रही हैं?
देखिए, बहुत कठिन सवाल है ये, मुझे लगता है कप्तान हार्दिक पांड्या के लिए भी बहुत मुश्किल सवाल है, शायद सोशल मीडिया का प्रेशर था। देखिए, डिजर्विंग है पृथ्वी शॉ, बहुत अच्छी बल्लेबाजी उन्होंने की है डोमेस्टिक cricket में, आ, लेकिन आपने उन्हें टीम में लेकर आए, शायद सोशल मीडिया का प्रेशर था या क्या था, आ, लेकिन ज़रूरी है अगर आप playing XI में नहीं खिला रहे हैं तो फिर मुझे लगता है ये पक्का ही सोशल मीडिया का प्रेशर था। फिलहाल आज के मैच की तस्वीरें, जिस तरह से भारत ने इस मुकाबले को जीता, सेलिब्रेशन, हार्दिक पांड्या आज चमके हैं और ऐसा चमके हैं कि भारत को एक नए रास्ते पर अब मुझे लगता है ले चले हैं।
हाँ, सेलिब्रेशन हो रहा है।
ऑलराउंड परफॉर्म किया आज हार्दिक पांड्या ने, दूसरी गेंद पर विकेट ली, 3-0। ये देखिए ट्विटर पर पूरा मतलब आग लग गई है फैंस में कि अब तो मतलब ट्वीट कर करके ट्रेंड पे बिल्कुल क्लीन स्वीप 3-0, बड़ा बड़ा 3-0 आपकी स्क्रीन पर इसीलिए दिख रहा है क्योंकि न्यूजीलैंड को क्लीन स्वीप किया।
हम्म क्लीन स्वीप किया, बिल्कुल। और चिराग,
हम इस चीज का जिक्र कर रहे थे, ट्विटर पर यह भी चर्चा चल रही थी कि भाई आपने तो श्रीलंका को हराया, श्रीलंका छोटी टीम है, आप न्यूजीलैंड को हरा के दिखाइए।
हम्म देखिए ओडीआई रैंकिंग पे,
तो देखिए, बिल्कुल देखिए,
हाँ हम हम ही चैलेंज दे रहे थे चिराग अपने लाइव सेशन में,
वही।
देखिए India आईसीसी में ओडीआई में नंबर 1 रैंक की टीम बन गई है।
मुझे लग रहा है कि चैलेंज एक्सेप्टेड।
रोहित शर्मा दिखा रहे हैं सभी आलोचकों को।
देखिए खुशी, बिल्कुल। और जिस तरीके से सेलिब्रेशन, उन्होंने एक यूजर ने पूछा भी है कि सेलिब्रेशन नहीं किया उन्होंने, अपने अपना हेलमेट नहीं उतारा, तो देखिए खुशी तो हर इंसान किसी भी तरीके से वो उसको सेलिब्रेट कर सकता है। ग्राउंड पर देखिए जिस तरीके से चेहरे पे खुशी है, मुझे लग रहा है कि एक बार फिर से वो 2016 वाला रोहित शर्मा लौट कर वापस आ गया है। तो अभी देखिए इंतजार करिए आगे आगे क्या होता है।
अच्छा, मैं एक बहुत इंटरेस्टिंग कमेंट्स लोगों के पढ़ रहा था ऑनलाइन, लोग कह रहे थे कि ऐसी सीरीज में इंडिया हमेशा जीत जाती है, जब भी हम कोई वर्ल्ड कप देखते हैं, कोई भी बड़ा टूर्नामेंट देखते हैं, उससे पहले इंडिया ऐसी सीरीज जीत जाती है, जैसे न्यूजीलैंड के खिलाफ खास करके।
हम्म
पर जब उस टूर्नामेंट में जाते हैं तो न्यूजीलैंड ही इंडिया को नॉकआउट में बाहर कर देती है।
मतलब क्या करें, सीरीज ना जीते?
नहीं नहीं नहीं, तो मेरा
नहीं देखिए इस ग्राउंड पे, इंदौर के ग्राउंड पे
नहीं, उन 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 लोगों से सवाल है जो कह रहे हैं कि भाई सीरीज तो जीत जाते हैं, मतलब क्या करें यार, सीरीज ना जीते क्या करें?
पर कारण क्या है, आपको क्या लगता है इसका कारण क्या है?
देखिए नॉकआउट मैच है, ऐसा नहीं है, हाँ आपके ऊपर प्रेशर ज़्यादा होता है। हम बात करते हैं, ये देखिए ओडीआई रैंकिंग्स की बात करें टीमों की तो एक पे इंडिया, दो पे इंग्लैंड, तीन पे ऑस्ट्रेलिया, चार पे न्यूजीलैंड, पांच पे पाकिस्तान, और इस लिस्ट में तो पाकिस्तान लास्ट में है।
हम्म
और लोग मुझे लगता है इसी चीज से खुश होंगे, भारत के नंबर वन पे आने से ज्यादा लोग इस चीज से ज्यादा खुश होंगे कि पाकिस्तान पांचवें नंबर पे है।
बहुत खुश तो विराट कोहली भी है और खुश आप सब लोग भी हैं।
ये रोहित शर्मा के शायद मुझे लग रहा है रोहित शर्मा का जब शतक गया था उस टाइम की तस्वीर है। और देखिए विराट कोहली हमेशा अपने जो कलीग्स हैं, जो उनके साथ बैटिंग करते हैं या फिर बॉलिंग करते हैं, जिस तरीके से सेलिब्रेशन करते हैं वो मैदान पर भी देख, देखते बनता है और पवेलियन पर भी देखते बनता है।
बिल्कुल
तो हर जगह उनका जिस तरीके से आज रोहित शर्मा चमक कर बाहर आए हैं, मुझे लग रहा है कि काबिल तारीफ, उनको, उनको भी एक कॉन्फिडेंस लेवल उनका हाई हुआ होगा। बिल्कुल।
ये एक बहुत
बिल्कुल, रोहित शर्मा की आखिरी तीन शतक की अगर बात।